नमस्कार मैं डॉक्टर अनिल शर्मा प्रोफेसर और हैड डेपार्टमेंट ऑफ काडियोलोजी बॉंबे हॉस्पिटल मुंबई और आज हम लोग बात कर रहे हैं हार्ट डिजीज हार्ट में कई तरह की डिजीज होती हैं लेकिन जिस प्रमुक डिजीज के बारे में आज बा के कारण होने वाले रुकावट अगर वो रिकावट होती है यानि 80-90 परसेंट ब्लॉक होता है तो वह एंजाइना होता है जिसे हम भारीपान या सांस की तकलिफ भी हो सकती है लेकिन अगर सडनली कोई 100 परसेंट ब्लॉक हो जाए तो उसे फिर हम बोलते हैं हार्ट अटेक यानि severe वो life-threatening disease हो सकती है मैं उसका इलाज करता हूँ रवाइयां देता हूँ एंजोपलास्टी करता हूँ लेकिन उससे कहीं ज्यादा important है इन बीमारियों को होने से रोकना यानि मैं interventional cardiologist हूँ लेकिन बात कर रहा हूँ prevention की क्योंकि भारत जैसे देश के अंदर prevention बहुत important है कैसे रोकें इस बीमारी को सबसे महत्पूर्ण बात यह है कि हम अपनी lifestyle change करें दिमाग को ठंडा रखें गुसा टेंशन तंबाकू smoking शराप कम नहीं करना है बंद करना है उसके बाद आता है lungs यानि हम प्रानायाम करें breathing exercise करें प्रती दिन कम से कम 30 मिनट फिर आता है कुरी चना डाले यह खूब खाएं नॉन वेज भी अंडा सफेद चिकन या फिश खा सकते हैं लेकिन तलावा मीठा बहुत ज़्यादा नमक वाला मिर्च मसाले सामान से अवाइड करें और यह जंक फूड है वो खाना अवाइड करें फास्फूड नहीं खाएं मटन अवा चीज रखनी है इसको ठंडा रखना है इसको अंदरम रखना है इसको गरम रखना है और इसको प्राणायम करके लंग से प्यॉर ऑक्सिजन लेनी है अगर यह सब करने के बावजूद भी आपको हाट की ब्लॉक की बिमारी हो जाए डायबिटीज, ब्लड पेशेर, कॉलेस् पुटिल से दूर रहना है भगवान आपको खुश रखे जैहिंद